जैसे कि बोरा बोरा लेकर नहीं आना है आप लोगों को।
नहीं आना है।
थोड़ा सौ ग्राम, दो सौ ग्राम ड्रैगन फ्रूट का, जैसे कि आप कीवी खाते हैं ना।
सौ ग्राम दो सौ ग्राम लेके आओ, थोड़ा थोड़ा लेके आओ। Hello friends, welcome back again with a fresh new video. तो क्या आप height increase करना चाहते हैं? क्या आपका ड्रीम है कि आप छह फीट तक पहुंचना चाहते हैं, या आपका एक ड्रीम height है वहां तक पहुंचना चाहते हैं? देन ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा स्पेशल है। मैं अभी कहना चाहता हूं इस वीडियो को जरूर लास्ट तक देखना, बिकॉज मैं आज आपको कुछ बेनिफिट्स बताने वाला हूं जो आपको हेल्प करता है height increase करने में। तो मैं आज एक ऐसा फूड के बारे में डिस्कस करने वाला हूं जिसे आपको Daily 2 टाइम्स कंज्यूम करना है। एंड मैं खुद अभी तक इसे कंज्यूम करता हूं Daily 2 टाइम। मेरा height बढ़ चुका है और नहीं बढ़ेगा, लेकिन अभी तक मैं कंटिन्यू कर रहा हूं एंड हमेशा पूरा लाइफ तक कंटिन्यू करते रहूंगा। एंड इसका इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है। एंड मैं सेलर को पर्सनल ट्रेनिंग देता हूं, मैं इसे डाइट टिप्स देता हूं, मैं इसे पर्सनली वर्कआउट कराता हूं। एंड मैंने खुद इसे कहा कि तुम इसे Daily 2 टाइम कंज्यूम करो एंड इसका बेनिफिट्स बहुत अच्छा है। एक दो दिन करने से आपको पता नहीं चलेगा, लेकिन जब आप इसे लॉन्ग टाइम तक फॉलो करेंगे आपको बहुत फायदा होगा। तो ये खाना है क्या, ये कौन सा फूड है जिसे आपको Daily 2 टाइम खाना चाहिए? These are seasonal fruits. हर एक मौसम में अलग-अलग फ्रूट्स आता है एंड ये गॉड गिफ्ट है। फ्रूट्स को इसीलिए बनाया गया है, भगवान ने इसीलिए बनाया ताकि हम इसे खा सके, एनिमल्स खा सके, हम इसे खा सके। एंड इसका बेनिफिट्स बहुत ही जबरदस्त है एंड बेनिफिट्स जानकर आप शॉक्ड हो जाएंगे। मैं आपको कुछ ऐसा बेनिफिट्स बताऊंगा फ्रूट्स खाने का जिससे आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा एंड भाई भयानक रिजल्ट दिखेगा। लेकिन रेगुलर खाना जरूरी है। जैसे अभी गर्मी का सीजन है तो आम है, लीची है, जामुन है, तो डिफरेंट टाइप ऑफ फ्रूट्स है। अगर आप एक ही फ्रूट को खाते रहेंगे तो आपको उतना ज़्यादा रिजल्ट नहीं मिलेगा। कभी आम खाओ, कभी लीची खाओ, कभी 3-4 फ्रूट एक साथ मिक्स करके खाओ। आप बाहर जाना देखना ठेला में रहता है, वो लोग क्या करता है 5-6 फ्रूट एक साथ मिक्स करके देता है एंड वो हमारे बॉडी के लिए अच्छा है। लेकिन बाहर का खाना है ना, मक्खी बैठेगा, वो बैठेगा, गंदा बैठेगा, तो आपके बॉडी के लिए खराब है। तो अगर आप different type of fruits purchase करके लेके आते हैं, 200 ग्राम करके परचेस करके लेके आओ, ठीक है। 200 ग्राम एप्पल, 200 ग्राम सेब, 200 ग्राम जामुन, 200 ग्राम आम, ऐसे करके आप घर पर लेके आते हैं तो एक डेढ़ किलो में हो जाएगा और 100-150 रुपये में काम बन जाएगा। सबको काटो, थोड़ा थोड़ा काटो एंड Daily 2 टाइम कंज्यूम करो। एंड इसका बेनिफिट्स अब मैं आपको बताने वाला हूं, तो इस वीडियो को छोड़कर कहीं मत भागना। मैं अभी कहना चाहता हूं छोड़कर मत भागना, बिकॉज मैं आपको खतरनाक चीज बताने वाला हूं। एंड ऐसा चीज आप जानते नहीं, इसका बेनिफिट इतना ज्यादा है आपको अभी तक पता नहीं है। एंड मैं इस चैनल में रेगुलर height के वीडियोस डालता हूं, तो जो लोग अच्छा height अटेन करना चाहते हैं, भाई आप अपना कॉन्फिडेंस बूस्टअप करना चाहते हैं, मुझे पता है कि जिन लोगों का height नहीं बहुत ज्यादा अपसेट फील करते हैं, उनका कॉन्फिडेंस डाउन रहता है। भाई जितना ज्यादा कॉन्फिडेंस डाउन रहेगा आपका बॉडी में स्ट्रेस बढ़ते रहेगा एंड आपका height और नहीं बढ़ेगा। तो मैं चाहता हूं कि आप लोग सभी मोटिवेट रहें, पॉजिटिव एटीट्यूड रखें, हमेशा सोचें कि मैं इसे कर सकता हूं। एंड जो ऐसा सोचते हैं और उसके साथ मेहनत करते हैं उनको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन बेल को जरूर हिट करना। फ्रूट्स खाने का पहला फायदा मैं आप सबको कहना चाहता हूं, इससे क्या होगा, आपका इम्यूनिटी सिस्टम डबल अप हो जाएगा। एंड अब आप ये सोच रहे होंगे कि अगर हमारा इम्यूनिटी सिस्टम अच्छा हो जाता तो इससे height का क्या रिलेशन। देखो, अगर आपका इम्यूनिटी खराब रहेगा ना तो कोई भी वायरस, कोई भी डिजीज आपको इजीली अटैक कर देगा और आप बीमार पड़ जाएंगे। एंड आप बीमार शरीर लेकर कभी भी सही तरीके से ग्रो नहीं कर पाएंगे। तो जब आप Daily 2 टाइम्स फ्रूट ऐड करेंगे, आपका इम्यूनिटी सिस्टम बहुत स्ट्रांग हो जाएगा। आप एक सर्कल के अंदर रहेंगे, ठीक है, और कोई भी वायरस, कोई भी डिजीज उस सर्कल के अंदर घुस नहीं पाएगा, बिकॉज आप अंदर से फौलाद बन चुके हैं, आपको कोई कुछ नहीं कर सकता है। एंड जब आप फौलाद रहेंगे मतलब आप हेल्दी हो, स्ट्रांग हो, एंड आपका बॉडी चकाचक कंडीशन में, चकाचक, जहां पे कोई बीमारी नहीं, कुछ नहीं, साफ सुथरा है, तो आपका इम्यूनिटी सिस्टम स्ट्रांग है, आपका बॉडी चकाचक कंडीशन में है, तब क्या करेगा आपका बॉडी, ज्यादा ग्रोथ हार्मोन रिलीज करेगा। बिकॉज अभी आप प्यूबर्टी पीरियड में हैं, आप एक ऐसा स्टेज में जहाँ आपका ग्रोथ प्लेट्स ओपन है एंड आपका height बढ़ना चाहिए। तो जितना height बढ़ना चाहिए, आपका जेनेटिक पोटेंशियल जितना है आप पहुंच जाएंगे, बिकॉज आपका बॉडी चकाचक कंडीशन में है। अगर आपका बॉडी चकाचक कंडीशन में नहीं रहेगा, खराब रहेगा, तो भाई आपका height 4-5 इंच कम ही रहेगा, यहाँ तक रहेगा। और अगर आप थोड़ा मेहनत करते हो, आपका इम्यूनिटी अच्छा रहता है, तो आप यहाँ तक इजीली पहुंच सकते हैं। कितना डिफरेंस है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, ठीक है। तो आपको थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा एंड थोड़ा हार्डवर्क करना पड़ेगा एंड थोड़ा स्ट्रिक्ट रूटीन फॉलो करना पड़ेगा। अब मैं आपको दूसरा बेनिफिट बताना चाहता हूं, आपका डाइजेस्टिव सिस्टम स्ट्रांग हो जाएगा। देखो यही सब कुछ है, ये अगर सही रहेगा तो सब कुछ रहेगा, ये अगर खराब रहेगा ना तो आपका बॉडी में कुछ भी रिजल्ट्स नहीं मिलेगा। आप कुछ भी खाना खाएंगे आपका बॉडी न्यूट्रिएंट एब्जॉर्ब ही नहीं कर पाएगा, खाएंगे बॉडी फेंक देगा, आप फुर फुर पाते रहेंगे। अगर आप फुर फुर पाते हैं तो डाइजेस्टिव सिस्टम को स्ट्रांग करो। एंड फ्रूट्स में सर्टेन एलिमेंट्स पाए जाता है जो आपका डाइजेस्टिव सिस्टम को स्ट्रांग करता है एंड फाइबर बहुत ज़्यादा प्रेजेंट रहता है एंड कोई भी खाना को डाइजेस्ट करने के लिए फाइबर इंपॉर्टेंट है एंड उसके साथ साथ कुछ एसेंशियल विटामिन रहता है जो हेल्प करता है आपका डाइजेस्टिव सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने में। तो कुछ भी खाना खा रहे हैं ना तो भाई वो एब्जॉर्ब होना चाहिए, पचना चाहिए। जब तक खाना पचेगा नहीं तो आपका बॉडी वहां से न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगा और कैलोरीज मतलब एनर्जी भी नहीं ले पाएगा। तो आप खाना खाएंगे फेंक देंगे, खाना खाएंगे फेंक देंगे। तो सबसे पहले आपका ध्यान रहना चाहिए कि मुझे अपना पेट सही करना है। पेट सही रहेगा तो आपका इम्यूनिटी भी अच्छा होगा, ठीक है। मतलब यहां से सब कुछ लिंक्ड है, अगर ये ठीक है तो सब कुछ है, नहीं तो कुछ भी नहीं। बात को समझना पड़ेगा तुमको। तो यहां पर शैलेंद्र आपको कुछ बताना चाहता है जिससे आपको फायदा होगा, तो ध्यान से सुनना और उसको इंप्लीमेंट करना जरूरी है। क्या बोलो?
सो फ्रेंड्स, तो राजेश भाई ने ही मेरे को सजेस्ट किया था कि शैलेंद्र तुम दो टाइम फ्रूट्स खाया करो, दो टाइम फ्रूट्स खाकर देखो होता है क्या। तो मैं दो टाइम फ्रूट्स लेता हूँ, अ, सुबह दस बजे और शाम को छः बजे। तो मैं, मैं एक बात बताना चाहता हूँ आप लोगों को कि मैं फ-, फ्रूट का मास्टर हूँ और आप बोल सकते हैं कि मैं फ्रूट का शौकीन हूँ, बहुत ज़्यादा शौकीन हूँ। मेरे को इतना पसंद है फ्रूट कि आज अगर फ्रूट नहीं खाएंगे तो मेरा मतलब होता ना बेचैनी होने लगता है कि आज हम फ्रूट नहीं खाएं क्या करेंगे क्या नहीं, ऐसा लगने लगता है कि फ्रूट आज अगर फ्रूट नहीं है घर में तो मेरा टेंशन हो जाता है कि आज मेरा फ्रूट नहीं है क्या करेंगे। लेकिन फ्रूट खाना ज़रूरी है क्योंकि मेरा उसी के कारण पेट ठीक हुआ है। राजेश भाई ने सजेस्ट किया था कि फ्रूट खाओ।
भाई उतना भी क्रेडिट मत दो, ठीक है, तुम भी मेहनत करते हैं। चलो
मेहनत है आप, लेकिन आप भी तो बताया ना कि फ्रूट्स खाओ। तो मेरे को वैरायटीज़ पसंद है क्योंकि कभी गुआवा लेके आ जाते हैं, कभी तरबूज लेके आ जाते हैं, कभी केला लेके आ जाते हैं, तो कभी ब्लूबेरी, ब्लूबेरी का बहुत ज़्यादा शौकीन है, और स्ट्रॉबेरी, ये दोनों मेरा डाइट में रहता ही रहता है। लेकिन अभी स्ट्रॉबेरी का
सपोज तुम फ्रूट खा रहा हो तो क्या क्या रहता है थाली में, क्या क्या रहता है प्लेट में, क्या क्या रहता है?
थाली में कम से कम पंद्रह फ्रूट्स कम से कम रहता है, चौदह से चौदह से पंद्रह फ्रूट मेरा रहता है।
तो देखो अगर देखिए इसके पास बजट है तो ये उतना खरीद रहा है, अगर आपका बजट कम है तो कम से तीन चार ऐड करो। आज चार आइटम खाओ, फिर कल चार आइटम खाना।
मैं मैं कहना चाहता हूँ आप लोग से एक ही बार जैसे कि बोरा बोरा लेकर नहीं आना है आप लोगों को, थोड़ा सौ ग्राम दो सौ ग्राम ऐसे लेके आए।
हम्म। नहीं आना है, सौ ग्राम दो सौ ग्राम लेके आओ, थोड़ा थोड़ा लेके आओ।
जैसे मेरा फ्रूट्स में ऐड रहता है अमावट भी मेरे को पसंद है अमावट, तो अमावट को भी हम पसंद करते हैं। जैसे ब्लैक वाला अमावट आता है ना, काला अमावट, काला हो गया, फिर और एक ऑरेंज टाइप से आता है, उसको भी ले लेते हैं। और ये और एक एप्पल में रेड एप्पल तो पसंद करते हैं, लेकिन हम ग्रीन एप्पल भी पसंद करते हैं। एक हो गया आपका ड्रैगन फ्रूट हो गया, उसको भी बहुत पसंद करते हैं क्योंकि वो ऐसा टेस्ट है ना ड्रैगन फ्रूट का, जैसे कि आप कीवी खाते हैं ना, कीवी और और एक याद नहीं आ रहा मेरे को, लेकिन वो कीवी है, कीवी का तरह ही टेस्ट लगता है ड्रैगन फ्रूट, और काफ़ी मज़ेदार टेस्ट है। खाएंगे ना आपको एकदम लगेगा एकदम मुंह से पानी आ रहा है, वैसे लगेगा खाने में।
यहाँ यहाँ पे एक चीज एक चीज कहना चाहता हूँ, अगर आपको बाहर का खाना खाना बहुत पसंद है, चाउमीन ये सब जो जो भी फास्ट फूड ये सब रहता है, तो आप फ्रूट्स को खाना स्टार्ट करिए। वही पैसा को ना फ्रूट्स में इन्वेस्ट करो, आपका आपको टेस्ट भी मिलेगा और बॉडी में फायदा बहुत ज़्यादा होगा।
मैं यहाँ कुछ कहना चाहता हूँ फिर से कि मैं अभी कभी भी बाहर जाता हूँ ना तो मैं सोचता हूँ कि मेरा बॉडी में कचरा खाना तो डालना ही नहीं है।
हाँ बोलो। हम्म।
पहला वहाँ पहले सोच लेता कि मेरे को जाना है अभी छः बजे शाम को फ्रूट खाना है, उससे पहले अगर कुछ दिखता है खाना, जैसे फास्ट फूड अगर दिख जाता है तो वहाँ से मूव ऑन मूव ऑन कर जाते हैं, वहाँ से हट जाते हैं हम। नहीं वहाँ वही खाना ही नहीं है।
एंड यही माइंडसेट रहना चाहिए जब भी। नहीं नहीं देखो आप इतना दिन खा रहे हैं तो आपका एक लालच बन चुका है, लेकिन जैसे जैसे आप उससे दूर भागते रहेंगे ना तो लालच हट जाएगा और आपका माइंडसेट कुछ ऐसा बन जाएगा ना, अगर आप एक दिन खा लेंगे ना बाहर का खाना, क्या खाना खा लिया, और अगर मैं ऐसा करता हूँ ना मैं गुस्सा हो जाता हूँ, बाई चांस कभी कभार मैंने खा लिया तो अंदर से एक फ्रस्ट्रेशन आ जाता है कि मैंने खराब कर लिया अपना रूटीन, दिन भर मैंने सब कुछ सही किया, अभी मैंने खराब कर लिया है।
तो यहाँ यहाँ मैं और एक चीज़ कहना चाहता हूँ, सामने में कभी भी जैसे कि दुकान चल गए हैं, ठीक है, तो वहाँ से मेरे को दिख जाता है कोल्ड ड्रिंक, दही। तो कोल्ड ड्रिंक का जगह हम दही ले लेते हैं, कोल्ड ड्रिंक नहीं लेते हैं।
दही में रहता है प्रोबायोटिक, आपका डाइजेशन के लिए अच्छा है, प्रोटीन रहता है, कैल्शियम रहता है, height increase करने के लिए और क्या चाहिए भाई।
प्रोबायोटिक रहता है, डाइजेस्ट पूरा।
तो अच्छा खाना खाओ, फूड सिलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। आप खाना देखो, पैसा आप अगर चाउमीन खरीदते हैं उसमें पैसा लगेगा, आप फ्रूट्स खरीदते हैं उसमें पैसा लगेगा। तो पैसा को कहाँ इन्वेस्ट करना है ये चीज आपको सीखना है, सही जगह पर इन्वेस्ट करो।
तो, तो
एंड अगर, एंड अगर एक चीज बोलना चाहते हैं ना, अगर आप ऐसा करते हो ना तो आप खुद को सही कर रहे हैं। एंड जैसे ये करता है ऐसे, तो इसको देखकर आप मोटिवेट होंगे एंड उसको देखकर और कोई मोटिवेट होगा, तो एक चेन बनता रहेगा और एक कल्चर बन जाएगा कि हमें एक फिट लाइफस्टाइल फॉलो करना चाहिए। तो एक कल्चर है, और इंडिया में एक ऐसा कल्चर बन चुका है ना कि बस रूखा सूखा खाना है, ये नहीं खाना वो नहीं खाना है, ठंडा लग जाएगा, मिथ्स, खाली मिथ्स, अंधविश्वास है। अगर आप अंधविश्वास को फॉलो करेंगे तो आप कभी वहां से निकल नहीं पाएंगे। तो सबसे पहले आपको अपना माइंडसेट चेंज करना है और पॉजिटिव अप्रोच रखना है। और देखो ये एक ऐसा चैनल है ना जहां पे मैं आप सभी को हेल्दी रहने का टिप्स देता हूं।
तो मैं यहाँ एक चीज़ आप लोग से कहना चाहता हूँ कि जब मैं कभी भी दुकान वगैरह जाता हूँ तो सामने बहुत कुछ रखा रहता है, केक रहता है, मतलब ए, आपका रहता है जैसे रोल रहता है, मतलब वैरायटी वैरायटी ऑफ बिस्किट रहता है, ठीक है, बेकरी वाला बिस्कुट जिसको बोलते हैं। तो वहाँ जाने के बाद मेरा मन करता है कि हम उस सारा बेकरी का जितना सामान है ना सब खा जाएं। जैसे ऐसा लगता है कि सारा चीज़ घर ढो के लेके आ जाएं पूरा में, लेकिन, लेकिन बाद में सोचते हैं ना,
यहाँ पर मैं एक चीज बताना चाहता हूँ, इसका ना पेट बहुत खराब हो चुका था। आप बहुत लोगों को ऐसा लगता है कि मैं इसका बेइज्जती कर रहा हूँ, बेइज्जती करता हूँ क्या?
नहीं नहीं बेइज्जती का बात ही नहीं है।
इसका बेइज्जती नहीं करता हूँ, मैं रियल फैक्ट बता रहा हूँ, रियल फैक्ट। एंड जब इस स्कूटी में इसके साथ जिम जाता हूँ ना, और मेरा वाइफ का बर्थडे था तो केक लेने गया था वहाँ पे, तो वहाँ पे बहुत सारा बिस्किट था, बहुत सारा। इसको खाने का मन कर रहा था कि एक टाइम ऐसा था कि मैं पूरा हर चीज़ को खा जाता था, लेकिन आज मेरे मुंह के सामने एंड मैं इसे खा नहीं पा रहा हूँ। मैंने एक अच्छा केक परचेज किया था, चॉकलेट वाला केक, ठीक है, आइस केक था, और उसका टेस्ट बहुत गजब था। तो मैंने कहा कि तुम थोड़ा सा, थोड़ा सा सिप लो इसका, थोड़ा सा खाओ, बस ऐसे लिया, ऐसे केवल भाभी का बर्थडे है, बस मुझे खाना है तो मैं टच कर रहा हूँ। तो इसने अपने आप को इतना ज़्यादा डिसिप्लिन कर लिया है, आप सोच नहीं सकते हैं। तो मैं इसका बेइज्जती नहीं करता हूँ, बिकॉज इसका जो पास्ट लाइफ था ना बहुत खराब था। अगर आप इसको देखेंगे ना, हमेशा यही कहता रहता है कि मैं फ्रूट्स खाना है। अगर घर में इसका फ्रूट्स नहीं रहता है ना तो कॉल करता है कि भैया चलिए ना ये फ्रूट्स खाना है, तो आप चलेंगे क्या? बोल चलो तुम्हारे लिए हाजिर है। एंड हमारा, हम, मैं इसका टीचर नहीं हूँ, मैं इसका गुरु नहीं हूँ, हम लोग दोस्त हैं, ठीक है। बिकॉज हमारा रिलेशनशिप इतना गहरा हो चुका है, हम लोग दिन भर एक साथ रहते हैं, ठीक है। और ये मुझ पर विश्वास करता है, मैं इस पर विश्वास करता हूँ। एंड ये आज आप सभी को मोटिवेट कर रहा है। तो यहाँ से आप लोगों को सीखना चाहिए कि उल्टा फुल्टा नहीं खाना है हमें। एक
मैं यहाँ एक चीज़ और कहना चाहता हूँ, मैं अभी ऐसा बन चुका हूँ ना फ्रेंड कि सुबह उठते साथ ही अपना डाइट फॉलो करता हूँ, मतलब एक दिन भी इधर उधर नहीं करता, बिकॉज अगर एक दिन भी इधर उधर करेंगे तो कुछ ना कुछ गड़बड़ हो जाता है, ठीक है। तो एक दिन भी मतलब एक इंच भी होता ना कि जैसे इधर हिल गया एक इंच, हम मेरा जो मतलब डाइट है एक इंच भी हिलने नहीं देते वो डाइट को, कि मेरे को सुबह ये खाना है सात बजे तो नौ बजे ये खाना है, तो ग्यारह बजे वो खाना है, तो बारह बजे वो खाना है, उस तरीका से डाइट फॉलो करो, एकदम स्ट्रिक्ट डाइट फॉलो। ये नहीं कि मैं ऐसा खाना खाता हूँ, बता रहा हूँ कि मैं मस्टर्ड ऑयल का खाना जो होता है ना सेवन डेज में कम से कम एक ही दिन खाता हूँ, ठीक है। मैं वेराइटीज ऑफ ऑयल खाता हूँ, बता रहा हूँ, ठीक है।
ये ऑयल बता दो और प्राइस भी कितने बता दो सबको।
ऑयल
पैसा वाला है तो इसलिए अच्छा चीज का मैंने आपको एक चीज कहा था कि जिसके पास पैसा है ना भाई उसके पास सब कुछ है, ठीक है।
मैं ऑयल का नाम
एक मिनट देखो, आपके पास पैसा नहीं है तो आपको पता है कि ये चीज़ मेरे को खाना है, मेरे लिए हेल्दी है, लेकिन आप खा नहीं सकेंगे, आपको वही कचरा खाना खाना पड़ेगा जिसमें कोई फायदा नहीं है। एंड अगर आपके पास पैसा है तो आप अच्छा अच्छा सप्लीमेंट्स ले सकते हो, अच्छा अच्छा खाना खरीद कर खा सकते हो। पैसा इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप अपने पेरेंट्स को थोड़ा इन्फ्लुएंस करिए कि देखिए मुझे इस यहाँ तक पहुँचना है। आप वीडियोस को दिखाओ कि हाँ मैं अपना हाइट इंक्रीज कर सकता हूँ। हाइट का हाइट को छोड़ दो, ठीक है, आप अच्छा डाइट लेकर आप अपने आप को हेल्दी कर सकेंगे। आपको अपना पेरेंट्स को कन्विंस करना पड़ेगा कि थोड़ा हेल्प करे, कुछ पॉकेट मनी दे महीना में दो हज़ार रुपया, दो हज़ार रुपया अगर आपको मिल जाता है ना महीना में, तो आप बहुत कुछ कर सकते हैं। आप लगभग एक अच्छा डाइट फॉलो कर सकते हैं। उतना जरूरी है, घर का खाना तो होता ही है, बस खाओ। बोलो
तो मैं सेवन टाइप का ऑयल यूज करता हूँ, तो मैं तीन तीन या चार बता दूंगा आप लोगों को, ठीक है।
प्राइस भी बता देना।
तो जैसे कि हो गया ग्राउंडनट ऑयल, ठीक है, बादाम का तेल, फिर हो गया आपका ऑलिव ऑयल। मैं सारा ऑयल जो लेता हूँ ना सिर्फ एक्स्ट्रा वर्जिन का लेता हूँ, क्योंकि एक्स्ट्रा वर्जिन कोई मिलावट नहीं रहता है, उसका कारण मैं एक्स्ट्रा वर्जिन ऑयल को ज़्यादा पसंद करता हूँ।
हम लोग घर में जो रिफाइंड ऑयल यूज करते हैं, सरसों तेल यूज करते हैं, भाई मिलावट है। मिलावट के चलते हमारा बॉडी का ये हाल है।
मिलावट है,
दूध पी रहे हैं उसमें मिलावट है, घी ले रहे हैं सर उसमें केरोसिन वेरोसिन क्या क्या डाल दे रहा है, मिलावट है, ठीक है।
ये हाल है, दूध में भी मिलावट है,
सब्जी खा रहे हैं उसमें मिलावट है, स्प्रे है, वो है, ठीक है, चावल खा रहे हैं, हर चीज में मिलावट। तो आपको ध्यान रखना कि आप फ्रेश चीज खा रहे हैं, अगर उसमें मिलावट रहेगा वो चीज आपका बॉडी के अंदर जा रहा है एंड लॉन्ग दो दिन में कुछ नहीं होगा, लॉन्ग टर्म में वो आपको इफेक्ट दिखाएगा।
हर एक चीज़ में मिलावट।
इसीलिए आपको हमेशा शुद्ध चीज खाना चाहिए, जो शुद्ध है, जो प्योर है, उसे कंज्यूम करना चाहिए, नहीं तो भाई बहुत साइड इफेक्ट होगा। बताओ आप इन्फ्लुएंस करो, मोटिवेट करो सबको। हमारा मेन मोटिवेशन है सबको मोटिवेट करना है और सही रास्ते में ले जाना है।
तो मैं
और जो भी वीडियोस बनाते हैं ना भाई दिल से बनाते हैं, जो भी वीडियो जो भी बताता हूँ दिल से, दिल से आता जो भी आता है। अब जिसको खराब लगेगा भाई उसको खराब लगने दो, मैं कुछ कर नहीं सकता हूँ, लेकिन मैं आपके लिए वीडियोस दिल से बनाता हूँ, ट्रूली बाय हार्ट बनाता हूँ आपके लिए। बताओ
तो आप लोग दो, एक या दो तेल यूज कर सकते हैं। मैं तो सात तेल यूज करता हूँ, सात ऑयल, ठीक है। तो आप एक दो यूज कर सकते हैं क्योंकि उसमें हेल्दी फैट रहता है, मोनोसैचुरेटेड फैट रहता है, काफ़ी अच्छा फैट रहता है उसमें, अदर ऑयल से काफ़ी अच्छा रहता है।
और देखो आ, अब आप सोचेंगे कि फैट्स हमारे बॉडी के लिए खराब है, फैट्स हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। This a macro nutrient, protein, carbs, fat. One gram fat में नाइन कैलोरीज रहता है। एंड जब आप फैट कंज्यूम करते हो आपका बॉडी हार्मोनल बैलेंस करता है। अगर आपका डाइट में फैट नहीं रहेगा ना तो आपका बॉडी ग्रोथ हार्मोन प्रोड्यूस ही नहीं कर पाएगा, प्रोड्यूस ही नहीं कर पाएगा। तो गुड फैट्स का इतना ज्यादा इंपॉर्टेंस है। एंड अगर आप एक हेल्दी बॉडी वेट पाना चाहते हैं, आप अपना बॉडी को ज्यादा एनर्जी देना चाहते हैं, कैलोरीज फीड करना चाहते हैं ना, तो फैट का इंपॉर्टेंस बहुत बढ़ जाता है। तो एक ग्राम प्रोटीन में चार कैलोरीज रहता है, एक ग्राम कार्ब्स में आपका चार कैलोरी रहता है, लेकिन एक ग्राम फैट में नाइन कैलोरीज रहता है। तो जो लोग अपना वेट को थोड़ा पुट ऑन करना चाहते हैं या वेट लूज भी करना चाहते हैं तो फैट का इंपॉर्टेंस है। अगर आप फैट बर्न करना चाहते हैं वहां पर गुड फैट्स का और ज्यादा इंपॉर्टेंस है। तो फैट हमेशा आपका डाइट में रहना चाहिए। तो फैट दो तरीके रहता है, good fats and bad fats. Good fats रहना चाहिए हमारा डाइट में, ठीक है। और बैड फैट्स अगर रहेगा तो उससे क्या होगा, कोलेस्ट्रॉल, बहुत सारे बॉडी प्रॉब्लम्स हो सकता है, जिससे आपका अनहेल्दी वेट गेन हो जाएगा, आप भद्दा दिखेंगे, ठीक है, एंड आपका बॉडी एक खराब स्टेट में चल जाएगा। अब मैं आपको तीसरा बेनिफिट बताऊंगा फ्रूट्स खाने का, दैट इज फ्रूट्स में सर्टेन विटामिन्स एंड मिनरल्स पाया जाता है जो आपका बॉडी एचजीएच को बढ़ा देता है, ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन को बढ़ाता है। फ्रूट्स में सर्टेन एलिमेंट्स पाया जाता है, ठीक है। एंड अगर आप रेगुलर बेसिस पे दो टाइम फ्रूट्स इंक्लूड कर रहे हैं अपने डाइट में, एंड फ्रूट्स का एक ही फ्रूट के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहना है, आप आम खा रहे तो आम ही खाए जा रहे हैं, आप केला खा रहे तो केला ही खाए जा रहे हैं, सब थोड़ा थोड़ा रहना चाहिए क्वांटिटी में। उससे क्या होगा, आपका बॉडी में न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी नहीं होगा, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स का डिफिशियंसी नहीं होगा। एंड एक चीज दूसरे के साथ रिलेटेड है, कैल्शियम रिलेटेड है विटामिन डी थ्री के साथ, ये रिलेटेड है उसके साथ, वो है उसके साथ, वो है उसके साथ, तो हर एक चीज लिंक्ड है। और अगर एक चीज मिसिंग हो जाएगा तो पूरा चेन टूट के गिर जाएगा, ठीक है। तो फ्रूट्स में क्या पाया जाता है, सर्टेन विटामिन एंड मिनरल्स और कुछ एलिमेंट्स पाया जाता है जो क्या करता है, आपका बॉडी का जो ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन होता है ना उसको बढ़ाने में हेल्प करता है। एंड आपको पता है कि हमारे बॉडी में ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन का कितना ज्यादा इंपॉर्टेंस है। जितना ज्यादा ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन रहेगा height increase उतना ज्यादा होगा। एंड ग्रोथ प्लेट्स ओपन है भाई, height कैसे बढ़ेगा, मतलब क्या बोलते हैं, बुर्ज खलीफा जैसे बढ़ेगा।
ढाई ढाई एकदम स्पीड।
बुर्ज खलीफा बनना है तो फ्रूट्स खाओ। अब मैं आपको चौथा बेनिफिट बताऊंगा। बेनिफिट ये कि आपका बॉडी का वाटर बैलेंस मेंटेन रहता है, आपके स्किन पर शाइन करता है। एंड अगर आपका बॉडी में वाटर बैलेंस खराब हो जाएगा ना तो फिर भाई बहुत दिक्कत हो जाएगा, आपका बॉडी प्रॉपरली फंक्शन नहीं कर पाएगा। वाटर बहुत इंपॉर्टेंट है। बॉडी में अगर पानी का कमी हो जाएगा तो जितना भी खाना खा लो, जितना भी कुछ कर लो, तुम्हारा बॉडी फंक्शन नहीं कर पाएगा। जैसे एक गाड़ी में पेट्रोल जितना इंपॉर्टेंट है, हमारे बॉडी में पानी का उतना ज्यादा इंपॉर्टेंस है।
और जब से इसने फ्रूट्स खाना स्टार्ट किया, पहले इसका बॉडी बहुत ज़्यादा डल हो चुका था स्किन में। देखो ये सब स्किन में पूरा साइन करता है, ये फ्रूट्स का फायदा है। मैं उतना कंज्यूम नहीं करता जितना ये करता है, बिकॉज डेडिकेटेड बच्चा, बहुत डेडिकेटेड, मुझसे भी ज़्यादा ये डेडिकेटेड है, ठीक है। और अभी स्किन में ग्लो आ चुका है बिकॉज इसका बॉडी अभी प्रॉपर कंडीशन में है। आपका स्किन साइन कब करता है? जब आपका बॉडी अंदर से स्वस्थ है। अब मैं आपको फ्रूट्स खाने का लास्ट बेनिफिट बताऊंगा जो आपको हेल्प करता है height increase करने में। आपका एज के हिसाब से सर्टेन height रहना चाहिए, सर्टेन वेट रहना चाहिए। एंड अगर आप अंडरवेट हो अपने एज के हिसाब से, अपने height के हिसाब से, या ओवरवेट हो, तो इसके लिए फ्रूट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, बिकॉज फ्रूट्स आपका मेटाबॉलिज्म को सही करता है। अगर आपका मेटाबॉलिज्म स्लो है तो उसको सही करता है, अगर फास्ट है तो उसको भी सही करता है। मीडियम रहना चाहिए। अगर आपका मेटाबॉलिज्म फास्ट रहेगा ना, बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा कैलोरीज बर्न करेगा, तो आपका बॉडी मेटाबॉलिज्म सही रहना चाहिए। अगर आपका मेटाबॉलिज्म बिगड़ा हुआ है भाई, इसको सही करने की जरूरत है। इसके लिए बेस्ट उपाय है फ्रूट्स को डेली दो टाइम इंक्लूड कर रहे हैं। इससे क्या होगा, आपको टेस्ट तो मिलेगा भाई, भयानक टेस्ट मिलेगा। मैंने पहले कहा कि आपको टेस्ट मिलेगा। दूसरा चीज ये कि आपको एसेंशियल विटामिन्स एंड मिनरल्स मिलेगा, फाइबर मिलेगा, साथ ही साथ आपका बॉडी का वाटर लेवल मेंटेन रहेगा और इसके साथ साथ आपके बॉडी को हेल्दी कैलोरीज मिलता है। आप बाहर में सोडा वाटर खा रहे हैं उसमें भी कैलोरीज है, लेकिन वो एम्प्टी कैलोरीज है, वो कैलोरीज का कुछ भी इंपॉर्टेंस नहीं है, आपका बॉडी अनहेल्दी हो जाएगा। लेकिन फ्रूट्स में जो कैलोरीज पाया जाता है इट इज न्यूट्रिएंट डेंस्ड। आप कुछ भी खाना खा रहे हैं, कहीं से आप कैलोरीज अपने बॉडी में डाल रहे हैं, that should be nutrient densed. जितना ज्यादा न्यूट्रिएंट्स रहेगा आपके लिए उतना बेहतर है। तो फूड सिलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड अगर आप डेली फ्रूट्स दो टाइम खाते हैं तो आपको ऐसा बेनिफिट होता है एंड आपका height increase होगा। तो height increase करना है तो कुछ ऐसा करना पड़ेगा, कुछ ऐसा तगड़ा मेहनत करना पड़ेगा और कुछ ऐसा माइंडसेट रहना चाहिए। अगर शैलेंद्र का यही माइंडसेट चार पाँच साल पहले रहता ना, तो आज इसका height कुछ और ही होता, मे बी मुझसे भी ज़्यादा होता, बिकॉज इसके जेनेटिक्स बहुत अच्छा है, मेरे से अच्छा जेनेटिक्स है। लेकिन क्या करें, अब तो कुछ कर नहीं सकता, अब पछताने से कुछ फायदा नहीं है। लेकिन पछतावा होता है अभी इसको, लेकिन कर क्या सकता है। तो बस ये अभी अपने बॉडी पे ध्यान दे रहा है। height नहीं है तो क्या हुआ, डोले पर डोले एक बार दिखाओ, डोले दिखा दो एक बार, दोनों दोनों हाथ फ्रंट करो, ठीक है। डोले अच्छा हो रहा है अभी, ये है और अच्छा होते रहेगा। नेचुरली कर रहा है तो टाइम लगेगा, ऐसा नहीं कि दो दिन उसका रिजल्ट मिलेगा, दो तीन साल बाद देखना इसका डोले भी कैसा रहता है, ठीक है। जब आप एक्सरसाइज करेंगे, वेट ट्रेनिंग करेंगे, तो इनिशियल आपको न्यू गेन्स मिलता है, थोड़ा बहुत मसल गेन होता है, उसके बाद रुक जाता है।
उसके बाद आपको स्ट्रगल करना पड़ता है। स्ट्रगल, बिना स्ट्रगल लाइफ में कुछ भी नहीं होता, बहुत मेहनत करना पड़ता है। मैंने इतना डोला बनाया तो इसके पीछे बहुत साल का मेहनत है, नेचुरली किया है, नेचुरली। कोई इंजेक्शन सुई स्टेरॉइड यूज करता हूँ कभी नहीं करता हूँ, बिकॉज मैं नेचुरल डाइट पे बहुत विश्वास करता हूँ। एंड आजकल का जो लाइफस्टाइल हो चुका है ना, बहुत खराब हो चुका है, उसको सही करने की जरूरत है। तो मैं चाहता हूँ आप सभी सुधर जाए और अपना height increase करें, एक हेल्दी बॉडी वेट पाए, बहुत इंपॉर्टेंट है। वर्कआउट करो, जिम करो, घर पर करो, कहीं भी करना है करो, लेकिन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो बहुत बड़ा हो चुका लगता है, ठीक है, तो वीडियो को एंड करना जरूरी है, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब करना, ठीक है, सब्सक्राइब करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो नोटिफिकेशन बिल गेट करना। तो मिलता हूँ नेक्स्ट जबरदस्त वीडियो के साथ। Until peace bye, take care, love you all.